हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका IAS PSC solution में। देखिए आज 22 जुलाई है और 22 जुलाई का करंट अफेयर मैं आप लोगों के लिए लेकर आ गया हूं। और साथ ही साथ हम लोग 10 क्वेश्चन जो है डेली जनरल स्टडीज़ का लगाते हैं। तो आज मैं टॉपिक लेकर आया हूं एशिया। ठीक है, एशिया महाद्वीप से 10 क्वेश्चन आज हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें से 5 क्वेश्चन जो है, 5 क्वेश्चन का जवाब आपको देना होता है। इसके बाद दूसरे दिन जो है मैं इसका आंसर बताता हूँ, इसके बाद आप मिलान करते हैं। तो चलिए आज का करंट अफेयर हम लोग शुरू करते हैं। आज है 22 जुलाई। तो देखिए एक चीज़ जो है थोड़ा सा और मैसेज देना था आपको कि कम से कम 100 लाइक्स जो है वो वीडियो में आना चाहिए। आप लोग जो है वीडियो को देख रहे हैं लेकिन लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आज का मैं टारगेट आप लोगों को दे रहा हूँ, कम से कम 100 लाइक्स जो है वो आने चाहिए वीडियो पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। देखिए कल जो मैंने प्रश्न छोड़ा था आप लोगों के लिए ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से 5 प्रश्न आपके लिए मैंने छोड़ा था, उसका आंसर जो है मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। देखिए थोड़ा सा वॉइस में यदि हमारे आवाज़ में आपको प्रॉब्लम भी लगे तो थोड़ा सा इसको मैनेज कीजिएगा, क्योंकि मैं बिल्कुल सुबह में 3 साढ़े 3 जो है बज रहा है और मैं वीडियो बना रहा हूँ, इस कारण से मेरा आवाज़ जो है थोड़ा सा अलग हो सकता है। संसार की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति कौन सी है? संसार की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति कौन सी है तथा इसकी लंबाई कितनी है? देखिए संसार की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति है ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है, और इसकी लंबाई है 2000 किलोमीटर। याद रखिएगा ग्रेट बैरियर रीफ की लंबाई कितनी है? 2000 किलोमीटर है, ये ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। मरे नदी किस देश की नदी है? मरे और डार्लिंग ये दोनों नदी हैं, ये दोनों नदियां ऑस्ट्रेलिया की प्रमुख नदी हैं, ठीक है। न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी नदी है वैकाटो नदी। याद रखिएगा वैकाटो नदी न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी नदी है। ऑस्ट्रेलिया में आने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवात को क्या कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया में आने वाले उष्णकटिबंधीय चक्रवात को क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है विली विली, ठीक है, विली विली। मरे डार्लिंग बेसिन में किस पशु का पालन बृहद स्तर पर किया जाता है? ठीक है, बेसिन की किसको बोला जाता है? रिवर बेसिन जो है आपने पढ़ा होगा, बाकी मैं आगे जो है आपको पढ़ाते चलूंगा। और एक चीज़ और याद रखिएगा कि जो लोग UPPCS की तैयारी कर रहे हैं, 19 अगस्त को जो है इसका एग्जाम है UPPCS का, तो जो लोग UPPCS की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो जो है वो 30 दिन का क्रैश कोर्स जो है वो मैं लेकर आया हूं और डेली वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना रहा हूं, तो वहां पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मरे डार्लिंग बेसिन में किस पशु का पालन बृहद स्तर पर किया जाता है? भेड़ का, ठीक है, भेड़ का पालन जो है वो मरे डार्लिंग में सबसे ज़्यादा किया जाता है। चलिए अब <clears throat> आज का प्रश्न जो है मैं शुरू करता हूं। इनमें से किस वस्तु पर जीएसटी नहीं लगेगा? 28वां बैठक जो है वो दिल्ली में संपन्न हुआ है और उसमें ये निर्णय लिया गया है कि इस वस्तु पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। पीयूष गोयल जो है, पीयूष गोयल ये हैं अभी हमारे <clears throat> वित्त मंत्री, ठीक है। पीयूष गोयल अभी वित्त मंत्री हैं। इन्होंने ही कहा है कि जीएसटी पर कौन सी वस्तु पर जो है टैक्स नहीं लगेगा, सॉरी जीएसटी नहीं लगेगा, किस वस्तु पर जो है जीएसटी नहीं लगेगा। इसका सही आंसर है सैनिटरी नैपकिन्स। सैनिटरी नैपकिन्स पर उन्होंने घोषणा की है कि कोई भी जीएसटी जो है वो नहीं लगेगा। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखिए, पीयूष गोयल की अध्यक्षता वाली जीएसटी परिषद की 28वीं बैठक जो है वो नई दिल्ली में संपन्न हुई है। इसमें देखिए कई मुद्दों पर विचार विमर्श किया गया, जिसमें कई वस्तुओं पर दर संशोधन, जो टैक्सेस था, टैक्स का जो दर था, रेट था, उस पर भी संशोधन किया गया है। जीएसटी कानून में संशोधन किया गया है, रिटर्न का सरलीकरण किया गया है, रिटर्न फाइल करने के लिए जो है थोड़ा सा इजी कर दिया गया है, और दिल्ली में राष्ट्रीय अपीलीय न्यायाधिकरण की स्थापना, ठीक है, तो ये चीज़ें जो है वो की गई है। अब यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज़ है, देखिए इसमें सैनिटरी नैपकिन्स और संगमरमर या पत्थर से बने जो भी देवी देवता के जो मूर्तियां होती है उस पे जीएसटी की छूट दी जाएगी, उस पे जीएसटी नहीं लगेगा, ठीक है, याद रखिएगा। ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है सैनिटरी नैपकिन्स, ठीक है, ये ज़्यादा पूछा जा सकता है। पैडमैन मूवी जो है इसी के ऊपर बना था, ठीक है, पैडमैन अक्षय कुमार का मूवी जो है इसी के ऊपर बना था। इसने इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं में बांस फ्लोरिंग, बर्फ बनाने की machine, welding machine, water cooler इत्यादि जैसे अन्य वस्तुओं में कटौती के साथ इलेक्ट्रॉनिक वस्तुओं में लिथियम आयन बैटरी के लिए जीएसटी स्लैब में कमी की भी सिफारिश की है। तो ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य ने ई प्रगति कोर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? कौन सा स्टेट है जिसने ई प्रगति कोर प्लेटफॉर्म जो है वो लॉन्च किया है? इसका सही आंसर है आंध्र प्रदेश, ठीक है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री है एन चंद्रबाबू नायडू, ठीक है। इन्होंने ये लॉन्च की है ई प्रगति कोर मंच, ठीक है। और कहाँ पे ये लॉन्च किया है इन्होंने? उंडवली में, ठीक है, उंडवली में। एक अग्रेसिव डिजिटल पहल ई प्रगति का उद्देश्य नागरिकों को 34 विभागों, 336 स्वायत्त संगठनों और 745 अधिक सेवाओं से जोड़ना है। तो ये चीज़ यहाँ से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि कितने विभाग को जोड़ा जाएगा, कितने स्वायत्त संगठन को जोड़ा जाएगा और कितने और सेवाओं से जोड़ा जाएगा। तो ये चीज़ें जो है डेटा आप याद रखेंगे डेटा को।
इस परियोजना के माध्यम से राज्य सरकार सनराइज एपी 2022, ये चीज़ याद रखिएगा, सनराइज, ठीक है, सनराइज आंध्र प्रदेश 2022 की दृष्टिकोण को प्राप्त करने की इच्छा रखती है। इस प्रगति प्राधिकरण ई गवर्नेंस, सामाजिक सशक्तिकरण, कौशल विकास, शहरी विकास, बुनियादी ढांचा, औद्योगिक विकास और सेवा क्षेत्र के क्षेत्रों में शुरू किए गए 7 विकास मिशनों का समर्थन करके परियोजना के लक्ष्य को प्राप्त करेगा। तो ये चीज़ें याद रखिएगा कि स्किल डेवलपमेंट हो गया, सामाजिक सशक्तिकरण हो गया, ई गवर्नेंस हो गया, शहरी विकास हो गया, ये सब जो है इनमें जो है विकास किया जाएगा। ESL, ठीक है, ESL Narasimha जो हैं वो आंध्र प्रदेश के वर्तमान गवर्नर हैं, याद रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट है एलिसन बेकर, ठीक है, एलिसन बेकर दुनिया के सबसे महंगे गोलकीपर बन गए हैं। वे किस देश के खिलाड़ी हैं? एलिसन बेकर दुनिया के सबसे महंगे गोलकीपर बने हैं, वे किस देश के खिलाड़ी हैं? इसका सही आंसर है वो ब्राजील के हैं, ठीक है, याद रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एलिसन बेकर ब्राजील के खिलाड़ी हैं जो कि एक गोलकीपर हैं, ठीक है। और देखिए इन्होंने रोमा से इंग्लैंड के लिवरपूल क्लब में विश्व रिकॉर्ड जो है वो स्थानांतरित किया है, ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट है हाल ही में रामचंद्र सिंह देव, ठीक है, रामचंद्र सिंह देव का निधन हो गया है। वे किस राज्य के पहले वित्त मंत्री थे? रामचंद्र सिंह देव का निधन हो गया है। यहाँ पे पूछा यह जा रहा है कि किस देश के वे पहले वित्त मंत्री थे, फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर किस राज्य के थे? ये थे छत्तीसगढ़ के, ठीक है, छत्तीसगढ़ के पहले वित्त मंत्री थे रामचंद्र सिंह देव। इनका हाल ही में रायपुर में, छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर, यहाँ पे इनका निधन हो गया है, ठीक है। और ये तत्कालीन मुख्यमंत्री अजीत जोगी के मंत्रिमंडल में वित्त मंत्री थे। अजीत जोगी जो है छत्तीसगढ़ के कांग्रेस के लीडर हैं और इनके मंत्रिमंडल में ये वित्त मंत्री थे रामचंद्र सिंह देव। इनका निधन हो गया है रायपुर में, ठीक है, रायपुर में। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री अभी कौन है? रमन सिंह, और यहाँ के गवर्नर है रामजी दास टंडन। नेक्स्ट है, किस कंपनी ने हॉटस्टार के साथ संयुक्त रूप से एक विज्ञापन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? किस कंपनी ने हॉटस्टार आप लोग देखे होंगे, मैच देखने के लिए या सीरियल ये सब देखने के लिए एक एप्लीकेशन है मोबाइल में, आप लोग डाउनलोड करके उसमें जो है मनोरंजन भी करते होंगे। तो ये जो हॉटस्टार है, हॉटस्टार के साथ कौन सी कंपनी है जिसने संयुक्त रूप से एक विज्ञापन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? इसका नाम है फ्लिपकार्ट, ठीक है, फ्लिपकार्ट।
देखिए, भारत की सबसे बड़ी ऑनलाइन रिटेलर फ्लिपकार्ट ने वीडियो स्ट्रीमिंग सेवा हॉटस्टार के साथ एक गठबंधन बनाते हुए वीडियो विज्ञापन मंच लॉन्च किया है। देखिए, वीडियो विज्ञापन मंच जो है वो बहुत ज़्यादा अभी चल रहा है, ट्रेंड में है, क्योंकि वीडियो विज्ञापन से बहुत ज़्यादा, जैसे आप यूट्यूब मेरे वीडियो को ही देख रहे हैं तो मैं जो वीडियो बना रहा हूँ, मैं क्लियर बोलता हूँ कि इससे मुझे कुछ ना कुछ थोड़ी मात्रा में ही, अभी तो उतना नहीं, लेकिन कुछ ना कुछ मेरी अर्निंग हो रही है। क्यों अर्निंग हो रही है? क्योंकि आप लोग मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो यहाँ पे ऐड आता है, एक ऐड आता है, एक विज्ञापन आता है किसी न किसी कंपनी का, तो इस विज्ञापन के माध्यम से मुझे जो है कुछ अर्निंग होता है। तो ये जो है फ्लिपकार्ट सोच रहा है ऐसा करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, किस सोशल मीडिया ने 2019 में एथेना उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। 2019 में एथेना उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा किस सोशल मीडिया ने किया है? ये किया है Facebook ने, ठीक है, Facebook. और इसके सीईओ हैं मार्क जुकरबर्ग, याद रखिएगा, मार्क जुकरबर्ग। देखिए, Facebook ने पुष्टि की है कि वो एथेना नामक एक नए उपग्रह परियोजना पर कार्य कर रहा है जो ग्रामीण और अनुचित क्षेत्रों को ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन प्रदान करेगा। तो इसका उद्देश्य क्या है वो चीज़ भी आप याद रखिएगा कि एथेना नामक जो उपग्रह Facebook के द्वारा छोड़ा जाएगा वो उसका उद्देश्य क्या होगा? तो उसका उद्देश्य होगा जो गांव में या वैसे क्षेत्र हैं जहां पे इंटरनेट नहीं पहुंच पाता है वहां पे ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन प्रदान करना, ठीक है, यह है इसका मेन उद्देश्य। कंपनी का मेन उद्देश्य जो है कि 2019 में इसको स्टार्ट कर देना है, शुरू कर देना है, इस उपग्रह को लॉन्च कर देना है, इस सैटेलाइट को लॉन्च कर देना है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। इसके बाद है चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा काठमांडू, ठीक है। काठमांडू जो है वो नेपाल की राजधानी है, काठमांडू। और किसने ये घोषणा किया है? ये घोषणा किया है विदेश मामलों के मंत्री नेपाल के हैं प्रदीप कुमार ग्यावली, ठीक है। प्रदीप कुमार ग्यावली नेपाल के विदेश मंत्री हैं और इन्होंने ही ये घोषणा किया है। इस शिखर सम्मेलन का मुख्य केंद्र सड़कों, वायु मार्गों और संचरण लाइनों सहित बिम्स्टेक देशों के बीच कनेक्टिविटी बढ़ाने का होगा। बिम्स्टेक एक क्षेत्रीय आर्थिक समूह है। प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि बिम्स्टेक है क्या? बिम्स्टेक का पूरा नाम होता है Bay of Bengal Initiatives for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ठीक है। तो ये है बिम्स्टेक का फुल फॉर्म, ठीक है। देखिए, बिम्स्टेक एक क्षेत्रीय आर्थिक समूह है जिसमें बंगाल की खाड़ी के निकटवर्ती जो भी इलाके हैं, जो भी देश हैं, उनको शामिल किया गया है। इसमें लगभग 7 कंट्री है, याद रखेंगे, इसमें 7 देश शामिल हैं। कौन कौन से देश इसमें शामिल हैं और इस समूह का गठन जो है इसका कब किया गया था? इसका गठन किया गया था 1997 में। और इसमें कौन कौन से देश हैं? बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। ठीक है, इसमें ये 7 कंट्री जो है ये शामिल हैं। नेपाल जो है वो बिम्स्टेक की वर्तमान अध्यक्ष है। नेक्स्ट है, 8वीं ब्रिक्स स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक किस स्थान पर आयोजित की गई? 8वीं ब्रिक्स, ठीक है, ब्रिक्स में कौन कौन से देश आते हैं? <clears throat> ये 8वां बैठक जो है स्वास्थ्य मंत्रियों का हुआ है। ठीक है, किस स्थान पे ये हुआ है ये आपको बताना है। ये हुआ है दक्षिण अफ्रीका में। दक्षिण अफ्रीका का डरबन जो है यहाँ पे ये बैठक हुआ है ब्रिक्स का। देखिए ब्रिक्स में कौन कौन से देश हैं? ब्रिक्स में है चाइना, ब्राजील, रूस, भारत और दक्षिण अफ्रीका। ये कंट्री हैं ब्रिक्स के सदस्य। ठीक है, <clears throat> इसका शिखर पहला जो सम्मेलन है वो 2009 में रूस के एकाटेरिनबर्ग में हुआ था। एकाटेरिनबर्ग में ये पहला सम्मेलन इसका हुआ था ब्रिक्स का। यहाँ पे एक एस छूट गया है, हाँ, ब्रिक्स का। अब देखिए इसका मेन उद्देश्य क्या है, जो स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक हो रही है, प्रश्न यहाँ से भी पूछा जा सकता है कि जो स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक ब्रिक्स के द्वारा दक्षिण अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में किया जा रहा है, इसका मेन उद्देश्य क्या है? इसका मेन उद्देश्य है स्वास्थ्य क्षेत्र में उनका अपना एक रिपोर्ट पेश करना, वो अपने स्वास्थ्य विभाग में क्या कर रहे हैं, कितनी अच्छी जो है इनकी रिपोर्ट है, इस चीज़ को दिखाना यहाँ पे ब्रिक्स में। ठीक है, तो यहाँ पे भारत का नेतृत्व किसने किया है? भारत का नेतृत्व किया है जेपी नड्डा ने, जो कि स्वास्थ्य मंत्री हैं, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री हैं भारत के। उन्होंने कहा है कि भारत 2025 तक टीबी को समाप्त कर देगा। 2025 तक इन्होंने डेडलाइन रखा है टीबी का, मतलब कि <clears throat> TB जो है भारत से 2025 तक बिल्कुल एंड कर दिया जाएगा। और हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो भी है यहाँ पे इनका बहुत ही अच्छा ये योजना चल रहा है टीबी के लिए कि जो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री में जो है दवाएं दी जाती है इसमें टीबी की। स्वास्थ्य क्षेत्र में भारत की उपलब्धियों पर प्रकाश डालते हुए उन्होंने कहा कि देश में मातृत्व मृत्यु दर इसमें 77% की कमी आई है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा कमी जो है वो आई है। ठीक है, बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। यह दर जो है 1990 में कितना था, 1990 में ये प्रति 1 लाख जीवित जन्म में 556 थी, जबकि 2016 में 1 लाख जीवित जन्म में 130 हो गई है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना कितना बेहतर जो है ये लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। चलिए अगले देखिए, अब यहाँ से जो है आज का हमारा जनरल स्टडीज का प्रश्न शुरू होता है और मैंने एशिया का क्वेश्चन आज यहाँ से लिया है, ठीक है। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे है बेरिंग जल संधि। बेरिंग जल संधि एशिया को किस महाद्वीप से अलग करती है? बेरिंग जल संधि एशिया को किस महाद्वीप से अलग करती है? इसका सही आंसर है, देखिए ये है बेरिंग, ये है बेरिंग जल संधि, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैप में यही है बेरिंग जल संधि। यहाँ पे है एशिया, ये है एशिया का भाग, और ये है उत्तरी अमेरिका, और उत्तरी अमेरिका का ये अलास्का है, याद रखेंगे ये है अलास्का, अलास्का, ठीक है। और ये है एशिया, ठीक है, एशिया। और इन दोनों को अलग कौन करता है? ये करता है बेरिंग जल संधि, आप याद रखेंगे इसको, यही है बेरिंग जल संधि। ये है सी ऑफ ओको, ठीक है, ओकोस्टक, ठीक है, सी ऑफ ओकोस्टक यहाँ पे है। ईस्ट साइबेरियन सी यहाँ पर है, ये है रसिया, रूस यहाँ पे देख सकते हैं। रूस जो है वो एशिया का सबसे बड़ा जो है वो कंट्री है एरिया के मामले में, ठीक है, क्षेत्रफल से। अगर हम लोग बात करें जनसंख्या से तो वो है चाइना, ठीक है, चाइना। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे है मंगोलिया, ये है चाइना, ये है साउथ कोरिया, ये है सी ऑफ जापान, ये है सी ऑफ जापान, याद रखेंगे। और ये है जापान, ठीक है, जापान ऐसा कंट्री है ये। और ईस्ट चाइना सी, ये है ईस्ट चाइना सी, ये है फिलीपींस सी, यहाँ पे है म्यांमार, ठीक है, म्यांमार, ये है थाईलैंड, ये है किर्गिस्तान, और ये है कारासी, याद रखेंगे ये कारासी है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है पाक जलडमरू मध्य। पाक जलडमरू मध्य भारत को किस देश से अलग करता है? पाक जलडमरू मध्य जो है वो भारत को किस देश से अलग करता है? तो ये करता है श्रीलंका से। आप यहाँ पे मैप में देख सकते हैं, ये है श्रीलंका, और यहाँ पे ये जो देख रहे हैं यही है पाक जलडमरू मध्य, ठीक है। ये बे ऑफ बंगाल, याद रखिएगा, बे ऑफ बंगाल और लोकोडिप अरबियन सी, ठीक है, बे ऑफ बंगाल को और अरबियन सी को ये कनेक्ट करता है, ठीक है, कौन? पाक जलडमरू मध्य। तो ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। यहाँ पे है अरबियन सी और यह है पैसिफिक गल्फ। यहाँ पे है कैस्पियन सागर, ये देख सकते हैं कैस्पियन सागर है, ये है कैस्पियन सागर। और यहाँ पे कजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, ये है ईरान और ये है इराक, इराक यहाँ पे है। ये है काला सागर, ब्लैक सागर, ब्लैक सी, ठीक है। ये है रेड सी, ये जो देख रहे हैं आप ये है Red Sea. Gulf of Aden, Aden की खाड़ी ये है, ठीक है, अदन की खाड़ी। यहाँ पे है सोमालिया, ये है इजिप्ट जो कि यूरोप है। यहाँ पे देखिए, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है कि यूरोप और एशिया को कौन सा सागर जो है वो अलग करता है, तो ये है लाल सागर, रेड सी। देखिए यहाँ पे ये जो आप मैप में देख रहे हैं यही है लाल सागर, ठीक है, लाल सागर। और ये है काला सागर। काला सागर भी ये अलग करता है एशिया और यूरोप को। ये जो एरिया है ये है एशिया का और ये एरिया जो है ये यहाँ से है यूरोप का, ठीक है। नेक्स्ट है सूर्योदय का देश किसे कहा जाता है? सूर्योदय का देश किसको कहा जाता है? ये बोला जाता है जापान को। जापान कहाँ पर है? आप यहाँ पे देख सकते हैं मैप में, हाँ ये है जापान, ठीक है, जापान। और ये है जापान के यहाँ पे लेफ्ट साइड में सी ऑफ जापान, जापान का सागर यहाँ पे है। ये है नॉर्थ कोरिया, नॉर्थ कोरिया और ये है साउथ कोरिया। नॉर्थ कोरिया के जो किम जोंग हैं, जिनको क्या बोला जाता है, तानाशाह बोला जाता है, किम जोंग वो यहीं के हैं, नॉर्थ कोरिया के हैं। यह है बीजिंग, चाइना की राजधानी है। यहाँ है शंघाई, ठीक है। यह फिलीपींस सी है, ईस्ट चाइना सी यहाँ पे है, साउथ चाइना सी यहाँ पर है। यह है लाओस, यह है थाईलैंड। थाईलैंड को सफ़ेद हाथी जो है सबसे ज़्यादा यहीं पे पाए जाते हैं, थाईलैंड में ही पाए जाते हैं। ये चीज़ भी आप याद रखेंगे, ठीक है। और यह है पाकिस्तान, पाक आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यह है बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल ये, ठीक है। यह है बांग्लादेश और यहीं पे जो है बंगाल की खाड़ी में ही है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी डेल्टा, दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा जो है वो बनाती है, जिसका नाम है सुंदरबन डेल्टा, ठीक है, सुंदरबन डेल्टा। सफ़ेद बाघ जो है वो यहाँ पे पाए जाते हैं सुंदरबन डेल्टा में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। खिरगिज जनजाति कहाँ की निवासी है? खिरगिज जनजाति जो है वो कहाँ की निवासी है? ये है मध्य एशिया की, ठीक है, याद रखेंगे खिरगिज जनजाति मध्य एशिया की जनजाति है। और कजाक जनजाति भी याद रखिएगा, कजाक जनजाति भी ये भी मध्य एशिया की जनजाति है। और कालमिक्स, एक और नाम याद रखिएगा कालमिक्स, ठीक है, कालमिक्स, ये भी जनजाति जो है ये भी मध्य एशिया की जनजाति है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पूछा जाता है वो खिरगिज से पूछा जाता है कि खिरगिज जनजाति जो है वो किस जगह निवास करती है या कहाँ की निवासी है, तो ये है मध्य एशिया की निवासी। नेक्स्ट है चाओ फ्राया, ठीक है, चाओ फ्राया नदी किस देश की प्रमुख नदी है? चाओ फ्राया नदी जो है वो किस देश की प्रमुख नदी है? ये है थाईलैंड की। आप यहाँ पे देख सकते हैं थाईलैंड कहाँ पे है, ये है थाईलैंड, ये यहाँ पे, ठीक है, थाईलैंड यहाँ पर है। ये मैप में आप देख सकते हैं कहाँ पे है थाईलैंड, ठीक है।
यहाँ पे, ठीक है। और ये जो है गल्फ ऑफ थाईलैंड यहाँ पे है, सॉरी हाँ, गल्फ ऑफ थाईलैंड, थाईलैंड की खाड़ी। ये है अंडमान सी यहाँ पे, ये बे ऑफ बंगाल, ये है साउथ चाइना सी यहाँ पर, और ये देखिए यहाँ पे है इंडोनेशिया, ठीक है, इंडोनेशिया ये है, ये है जावा सी, यहाँ पे है जकार्ता, ये है मलेशिया और ये है सिंगापुर, सिंगापुर यहाँ पे है। और ये है पापुआ न्यू गिनी, ठीक है, ये है पापुआ न्यू गिनी। और तिमोर सागर जो है वो यहाँ पे है, तिमोर सागर। तो यहाँ से भी प्रश्न जो है वो पूछा जाता है। और ये है फिलीपींस सी, फिलीपींस सी। अब है 5 प्रश्न आज का आप लोगों के लिए। कल जो है आपको कमेंट में जो है आपको जवाब देना है इसका पांचों प्रश्न का। इसके बाद कल मैं इसका सोलूशन लेकर आपके पास आऊँगा। पहला प्रश्न है, मलेशिया का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन है? दूसरा है, टोबा झील किस देश में स्थित है? तीसरा है, विश्व की सबसे बड़ी डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? विश्व की सबसे बड़ी डेल्टा, और मैंने आज इसी वीडियो में आपको बताया है। सफ़ेद हाथियों का देश किसे कहा जाता है, ये भी मैंने बताया अभी। तुर्की का विस्तार किन दो महाद्वीपों में है? तुर्की जो है वो दो महाद्वीप में है, लेकिन ये कौन कौन से महाद्वीप में है इसका आंसर आपको बताना है। तो ये था आज का हमारा करंट अफेयर के साथ 10 जनरल स्टडीज का भी प्रश्न। तो so thanks for watching, please share जरूर कर दीजिएगा। और आज का 100 लाइक्स जो है मैंने टारगेट आप लोगों के लिए रखा है। So thanks for watching.